अंदर वीडियो में आप लोगों का स्वागत है कल जरूर यार थोड़ा में बीजी था एक साधी समारो में अटेंट कर रहा था उस कारण से वीडियो शूट नहीं हो पाए तो कल एक ही वीडियो आपाया कोई अपडेट नहीं भी थी तो इसलिए भी मैंने सोचा वीडियो न नहीं रहा है अगर आप यहां पर देखेंगे तो यह जो मुमेंट है वो यार अचानक से नहीं हुआ है अगर आप गोर करें तो मार्केट में कोई खास मुमेंट नहीं होने से शीवयनु में कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा है और जो लोगों ने हालविंग के फर्स्ट स्टेन करा था प्राइज ने काफी दिनों तक लेकिन कोई खास मोमेंट नहीं हुई इन दिनों में और इसी लिए वो फिर निकल गए क्योंकि यहां पर अगर हम देखे तो यह वही हालविंग का पंप था जिसमें हालविंग के फर्ष्ट दिन का पंप था लेकिन मार्केट य नहीं करना का रिजन क्या है वो हम तलासेंगे तो हमारी नजर सीदे जाती है बीटी सी के ऊपर बीटी सी का लेवल अगर हम देखे तो 63,000 डॉलर के करीब आ चुका है मार्केट में कोई खास मोमेंट जरूर देखने को नहीं मिल रही है कल जरूर 24 घंटे में आपको एक दो पर्षन मार्केट पंप दिखा है लेकिन अगर पिछले साथ दिनों की देखे तो मार्केट ने डाउन दिखाया है यहां पर भी वही situation बनी है जो शीबा के साथ बनी है या अनक्रिप्टो के साथ बनी है और वो यह कि यहां पर पंप जरूर हुआ था मार्केट हालविंग क बाद भी market pump नहीं हो रहा है इसके पीछे reason क्या है ठीक है और basically यहां से market का pump नहीं होने से reason क्या बन रहा है क्योंकि उधर देखे हम Hong Kong का भी Hong Kong ने भी basically approve कर दिया है first sport ETF को उसके बावजूद यहां पर अगर pump नहीं दिख रहा है next moment bitcoin का हो क्या रहा है देखे अगर हम गोर से चीजों को समझे तो हमेशा से ही cryptocurrency market ने चोकाया है मतलब कोई भी predict जब करता है उस बीच market यहां पर बहुत कम बढ़ता है और अचानक से इसमें rally आती है आपने देखा होगा अभी जो हाली कि 300% की rally शीबा में आई bitcoin में 60% की rally आई उसमें एक चीज नोटिस करी कि पूरे crypto market में वो rally आई थी तब जब किसी ने predict नहीं किया था मतलब wheels यह देखती है कि लोग predict कर रहे हैं तो इस बीच यार ज़्यादातर लोगों का opinion उसी ओर जाता है और यही कारण है कि ज़्यादातर quantity में जिस ओर जाता है उसके विपरित काम किया जाए तो market में एक अच्छा वो है profit निकलता है और बड़े players साइद इस scale को समझ गए होंगे कि जो छोटी audience है वो किस ओर जा रही है छोटी audience से मतलब छोटे trader crypto के वो जिस ओर जा रहा है वही moment खास हो जाता है और यही कारण हम notice कर रहे है कुछ दिनों से कि ये wheels उसी हिसाब से आगे के तरफ बढ़ रही है उसी हिसाब से नीचे के तरफ जा रही है और हम इसी कारण से कोई खास moment नहीं देख रहे है अब market अगर इस range से उपन नीचे जाता है तो ये wheels की ही चाल की तरफ से होगा तो कहने का मतलब सिंपल सा है कि market कब rally ले ले कब अचानक से pump हो जाए बहुत predict करना आज के time पर बहुत कठिन हो चुका है तो इसका सबसे सटिक wishlation सटिक यही है कि आपको Shiba में अपनी holding लेके बेठना है जादा तर trader Shiba में hold is gold के साथ आगे बढ़ रहे है कौन-कौन ऐसे लोग है comments में एक बार जरूर opinion लिखे जो hold is gold के साथ आगे बढ़ रहे है एक बार hold कर लिया एक बार buying कर लिया hold कर लिया आप भूल जाईए market उपर जाए नीचे जाए कोई मतलम नहीं है क्योंकि यह जो rally आएगी ने यह अचानक सा आएगी और मैंने कई bull run देखे 2021 में भी एक चीज नोटिस करी थी उस time भी लग रहा था कि bull run आ रहा है Halloween हो गई थी bull run आ रहा है आ रहा है लेकि नहीं आया था और फिर जब लोग ठक गए कहते हैं कहते हैं कि bull run आ रहा है और उसके बाद market ने एक range दिखाई market उपर की दिसा में गया और फिर एसा गया कि वो फिर रुका ही नहीं क्योंकि फिर सभी trader active हो गए था कहने का मतलब यही है कि market कभ एकदम बढ़त ले ले कोई कुछ नहीं कह सकते हैं क्योंकि लोगों को यह देखिए पेशा कमाने का market से यही तो तरीका fund होता है कि market को पहले तो भावनाओ के विपरित ले जाओ फिर भावनाओ के साथ ले जाओ market में जब लोग सोचते हैं कि बढ़ेगा बढ़ेगा उस बीच मत बढ़ाओ जब वो सोचते हैं नहीं बढ़ेगा उस बीच बढ़ादो तब ही जाके तो लोगों इनका फाइदा होगा बड़े प्लियर्स का तो भीया hold is gold के साथ शीबा में ट्रेट करो तो ज़्यादा प्रोफिटेबल ट्रेडर बनोगे क्योंकि market को pump लेना है आज नहीं तो कल लेना है हालविंग हो चुकी है इदर rewards आधे हो चुके है कोई mining करने को bitcoin की तयार नहीं है और obviously mining में जो rewards से है 3.125 पर BTC पर block हो चुका है तो एसे में यार बहुत crucial है mining होना और supply market में आएगी नहीं तो obviously demand create होगी भले ही वो देर से हो क्योंकि market में हर कोई wait कर रहा है अगली moment का और यही moment market को boost दिलवाएगी क्योंकि जैसे moment देखी लोगोंने समझा और market में कूत पड़ेंगे लोग और जैसे ही market में कूत पड़ेंगे लोग तो BTC अपने आप में all time high की तरफ बढ़ेगा और यही BTC फिर पूरे crypto market को ऊपर की range में ले जाएगा हलाकि अभी भी बहुत सरे coin आप market में गोर करोगे तो दिखेंगे जो कि लाइक 24 hours 7 days में green में चल रहा है और अच्छे खासे green में चल रहा है मतलब लोग उनमें धोर थोड़ी थोड़ी भले buying बड़ा रहे है जैसे लाइक ethereum का आप देख लो क्योंकि 2 मई को ethereum का sport ETF आना है यहां पर अगर आप देखे तो 5% 4% तक कि 24 गंटे 7 दिन में यहां पर वह हुई है और यहां पर ethereum का sport ETF से भी बहुत ज्यादा उम्मीद है इसी कारण से ethereum के दाम कम नहीं हो रहे है क्योंकि 2 मई को finally approval में 99.99% chance है कि approval मिल जाएगा क्योंकि BTC को मिल चुका है इधर देखो तो आप यह देखना जरूरी है कि कितना मार्केट और पंप होता है तो जैसे इसी टाइप से BNB देख लो आप और अगर नीचे जाओगे तो कुछ coin को छोड़के बाकि सब कुछ ने कुछ green में चल रहे है जैसे ट्रोन ने कच्छा coin है तो इस हिसाब से बाकि तो भले रेड में ही चल रहे है Bitcoin के पीछे-पीछे वाले कोई लेकिन कुछ में बाइंग हो रही होगी यह यहाँ पर संकेत मिल रहे है तो यह जो रेली आएगे न यह अच्छानक से रेली आएगे और अनेक्स्पेक्टेट रेली आएगे तो यह यारी करके बैठो hold gold के साथ मस्त रहो क्योंकि टेंसन रहेगा नहीं क्यार मार्केट की सोर जा रहा है कहां जा रहा है कहां नहीं जा रहा है तो टेंसन नहीं हाँ टेंसन उन लोगों के लिए जो short term buying short term selling करते हैं वो लोग यहां पर बले ही देखिए crypto market से short term rally short term buying के विसे में ज्यादा नहीं सोचता है क्योंकि यह एक बड़ी complicated काम है crypto market कब गिर जार आतम रात किसी को पता नहीं है कहां कोई stop loss का तो काम है नहीं तो यहां तो hero ला खेल है यह तो hero बनोगे है फिर zero बनोग आपको अच्छे coin में long term के लिए लगाना है तो shiba meme token इनमें बढ़िया है एक बर bitcoin बढ़ जाए सब कुछ ठीक हो जाएगा यार wait करिए सब कुछ normal सब कुछ अच्छा होने वाला है तो I hope यही इस्तिती थी कि rally है तो अचानक हिससे ही आएगी आपको घपराना नहीं है panic नही यार रहना चाहिए ताकि उस चीज को हम छोड़े नहीं तो I hope यार वीडियो enjoy क्या होगा मिलते किसी नए interesting वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार